के कल नंबर्स आए, कैसे रहे वो नंबर्स, उस पर बातचीत कर लीजिए। हर्षदा आपको स्क्रीन पे नजर आएंगे। हर्षदा गुड मॉर्निंग, कैसे लगे नंबर्स?
थोड़ा सा फीका परफॉर्मेंस है आशीष, स्पेशली अगर आप ऑपरेशनली फ्रंट पर देखेंगे तो वहां पर एक बड़ा मिस है। डेटा पॉइंट्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे। प्रॉफिट का आंकड़ा जो है वो करीब 17% घटकर आया है, 795 करोड़, एक्सपेक्टेशन से थोड़ा बेहतर 721 करोड़ का अनुमान था। रेवेन्यू 4.5% घटा है, 6,442 करोड़ का फिगर, 6,312 करोड़ का फिगर का अनुमान था। लेकिन ऑपरेशनली आप देखिएगा एबिटा का आंकड़ा जहां पर अनुमान था 641 करोड़ का, ये 594 करोड़ पर आया, 38% की गिरावट देखने को मिली, तो प्रेशर है। मार्जिन्स में भी 14.2% के मार्जिन्स 9.2% पर आए। बाजार फैक्टर इन कर रहा था कि 10% तक मार्जिन्स आएंगे, उससे ज्यादा की गिरावट देखने को मिली है। हालांकि इनका जो विस्कोस स्टेपल फाइबर वीएसएफ वाला बिजनेस है वहां पर ग्रोथ देखने को मिला है, करीब करीब 24% का इजाफा इधर है। लेकिन जो ड्रैग कर रहा है इनका केमिकल बिजनेस है जो सिर्फ 3% ही बढ़ पाया है। तो ये इनफैक्ट वो ग्रासिम की फाइन प्रिंट है कंपनी की तरफ से। जो ब्रेकडाउन है वीएसएफ में अच्छा प्रदर्शन, लेकिन केमिकल्स की तरफ से दबाव।
केमिकल्स तो खैर इंडस्ट्री वाइड फिनोमेना है, सब जगह ठंडा परफॉर्मेंस देखने को मिला है और वीएसएफ अच्छा है, तो इंटरनल्स मिले जुले हैं दरअसल ग्रासिम के, लेकिन ओवरऑल जो स्ट्रीट एक्सपेक्ट कर रहा था नंबर्स उससे स्लाइट मिस ही कहना चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं आज के तगड़े गैप पर अच्छे मूड में पनिश करता है बाजार या जज्बातों में बह जाते हैं हम लोग, यहाँ पे भी हरा निशानी देखने को मिलेगा। खैर चार्ट्स पे कैसा प्लेस्ड है उस पर बातचीत कर ली जाए। सावंत साहब आप बताइए, ग्रासिम इंडस्ट्रीज चार्ट्स पे कैसा लग रहा है? नंबर्स हल्के से फीके ही कहने चाहिए।
आशीष जी, यहाँ पे 1945 से लेके 1940 35 एक बहुत बड़ा गैप रेजिस्टेंस था और अगर हम दो दिनों पहले की प्राइस एक्शन देखें तो बिल्कुल उसको छू के एक रेजिस्टेंस आया है। तो अगर किसी को फ्रेश पोजीशन लेनी है, मेरे हिसाब से वो 1950 के ऊपर ही लेनी होगी, तब तक ये स्टॉक, अ, अ, 1950 क्रॉस नहीं करता है। मुझे लग रहा है यहाँ पे बिकवाली कंटिन्यू होगी। तो और जिनके पास एग्जिस्टिंग पोजीशन हो वो 20 दिनों की एवरेज को as a stop loss use करे। तो आपके पास अगर लॉन्ग्स है तो 1910, 1910 ये आपका स्पॉट में स्टॉप लॉस होना चाहिए। और फ्रेश पोजीशन जैसे मैंने कहा अबाउ 1950, स्टॉप लॉस 1935, और वहां से आप टारगेट करीबन 1975-80 तक के रख सकते हो।
ओके, चलिए देखते हैं ग्रासिम कैसा रिएक्ट करता है। नंबर्स पे बातचीत हो गई।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।